Hello friend, Radhe Radhe, good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप एकदम अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड, अभी हो रहा है सुबह का टाइम और मैंने अपने बेटे के लिए कर दिया है यहाँ पर दूध, क्योंकि वो चाय नहीं पीता तो उसके लिए मैंने यहाँ पर कर दिया है दूध। उसके बाद फ्रेंड, मैं लग गई थी अपने और कामों में। यहाँ पर मेरी झाड़ू और डस्टिंग और बेड शीट वगैरह सब मैंने सही कर दिए, सब सामान इधर उधर सब जमा दिया है और मैंने दोनों तीनों रूमों की सफाई कर दी है। फिर फ्रेंड, मैं यहाँ पे रखने लगी हूँ। जी मैंने नाइट में चने को पानी में भिगो दिया था, तो मैं इसे बॉईल करने के लिए रख रही हूँ, क्योंकि मेरा बेटा रोज़ सुबह चने खाता है। तो बस मैंने ये रख दिया, इसमें एक आलू भी डाल दिया है और इसको ढक्कन लगा के इंडक्शन पर रख रख दिया है और थोड़ी देर में ये बॉईल हो जाएंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पर ये चने उबल के तैयार हो गए और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, बस मैंने इसमें आलू डाल दिया है, टमाटर, काला नमक, चाट मसाला और नींबू और एक हरी मिर्ची, बस यही सब काट के इसमें डाल दिया और ज़्यादा कुछ नहीं नहीं किया इसमें। फिर फ्रेंड, मैं यहाँ पर मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई और उसमें डाल दिया है ये मक्खन। तो फ्रेंड, ये मक्खन मैंने जन्माष्टमी वाले दिन किया था और काफ़ी दिन हो गए हैं। ये जन्माष्टमी हमारी शुक्रवार की थी और आज दिन है सोमवार, तो दो तीन दिन हो गए। तो मैंने सोचा चलो इसे कर लो, क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिला कि मैं ये मक्खन को कर लो। फिर ध्यान से भी, दिमाग से भी उड़ जाता है कि हमारा फ्रिज में मक्खन रखा हुआ है। तो फ्रेंड, बस मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में मैंने बस मैंने कि काम मैं बाद में करूँगी, तो पहले सबसे पहले इसको ही रख देती हूँ। तो मैं बस घी को बनाने लगी हूँ। फ्रिज इतना टाइट हो गया है फ्रेंड, और रखे रखे फ्रिज में तो मुझे इसे घुमाना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा ही टाइट हो गया है। और बस इसको बनने में कम से कम 20-25 मिनट लगेंगे और हमारा घी बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड देखो, यहाँ पे हमारा घी बनकर तैयार हो गया है और ये ठंडा भी हो गया है। तो मैंने सोचा चलो इसे डिब्बे में डाल देते हैं। तो बस मैं यहाँ पे इसे डिब्बे में डालने लगी हूँ। और घर का घी तो घर के ही होता है फ्रेंड्स, बाज़ार का कितना भी महंगा ले लो, कितना भी अच्छा ले लो, कोई से भी ब्रांड का ले लो, पर वो बात नहीं होती जो घर के घी में होती है। तो मैंने बस यहाँ पे इसे छान के निकाल दिया है।
उसके बाद फ्रेंड मेरी यहाँ पे मैंने नहा भी ली हूँ और मेरी यहाँ पे पूजा हो गई है। तो आप भी मेरे भगवान जी के दर्शन कर लो। तो फ्रेंड्स सारा काम करने के बाद अब मेरा झाड़ू, पोछा, बर्तन और नहाना, पूजा करना सब चीज़ हो चुकी है। उसके बाद फ्रेंड मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर मैंने रख दी है। यहाँ यहाँ बनी है मेरी सूखी सब्ज़ी और यहाँ रख दी है मैंने दाल बनने के लिए। और फ्रेंड्स सुबह मैंने किया था घी तो ये मेरी अभी कढ़ाई रखी हुई है, इसे मैं थोड़ी देर में माजूँगी और इसको फिनिश करूँगी। थोड़ा टाइम लगता है इसे मांजने में, पर हाँ कर लेंगे। बस अब अपना काम स्टार्ट करते हैं। खाना रोटी दाल बनी रही है, सब्ज़ी बनी गई है, बस अब रोटियाँ रह गई है तो बस रोटी बनाऊँगी। और आज है ग्यारह तो चावल को, चावल तो बनाना नहीं है तो बस अब यही सब है। और फ्रेंड मैंने ये मंगाया है जूना, क्योंकि मेरा बर्तन मांजने का जूना था ना, वो बिल्कुल घिस चुका था तो अब मैंने ये मंगाया है और ये बस बर्तन वगैरह मजेंगे इससे और क्या। तो मैंने यहाँ रख दिया, अभी यहाँ थोड़े बर्तन भी हैं, अभी थोड़ी देर बाद इन्हें माजूँगी। बस अभी तो किचन विचन का काम देखना है थोड़ा, बस फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। फिर फ्रेंड मैंने ये उस दिन ये पाग और लड्डू बनाए थे तो मैंने सोचा चलो पहले इसको थोड़ा खा लेते हैं, क्योंकि नहाने के बाद पूजा वगैरह करने के बाद भूख सी लग जाती है, उसके बाद फिर किचन में खाना बनाएँगे। तो फ्रेंड यहाँ पे मेरी होने लगी है दाल की फ्राई की तैयारी। बस मैंने कढ़ाई में घी डाल दिया था। कढ़ाई में घी डालने के बाद फ्रेंड मैंने डाल दिया जीरा, हरी मिर्ची, टमाटर, बस अब इनको मैं भून रही हूँ। उसके बाद फ्रेंड मैंने यहाँ पर डाल दी है दाल, और दाल बनाई है आज मैंने मूंग की दाल की। और मूंग की दाल दाल तो कोई सी भी हो, घी में ही उसका तड़का लगाओ तो ही अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पे ये दाल फ्राई कर दी है, बस सिंपल सी मेरी दाल है। तो यहाँ पर हमारी दाल भी बन के तैयार हो गई है। फिर फ्रेंड मैं यहाँ पे करने लगी हूँ रोटी की तैयारी, और मेरी बनने लगी है यहाँ पर रोटी। बस सब्ज़ी बन गई है, दाल बन गई है, केवल रोटी रह गई है।
रोटी बनने के बाद फ्रेंड मैंने यहाँ पे लगा दी है अपने हस्बैंड के लिए थाली, क्योंकि साथ साथ में रोटी बनती है और उनका परस देते हैं तो गर्मा गर्म बच्चे और हस्बैंड सब लोग खा लेते हैं। और खाना बनाते बनाते भी हो गया था टाइम, कम से कम बारह तो बज ही गए होंगे। फिर उसके बाद फ्रेंड ये थोड़ा सा आटा बचा था तो मैंने इसे डिब्बे में करके रख लिया है, क्योंकि रोटी बना के रख दो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, बचती है कोई नहीं खाता। तो यहाँ पे मैंने अपने हस्बैंड के लिए निकाल दी है थाली। तो फ्रेंड्स आप लोग भी खा लीजिए गर्मा गर्म खाना। फिर फ्रेंड उसके बाद सब लोगों ने खाना खा लिया तो मैंने सारे बर्तन क्लीन कर दिए और किचन को भी साफ़ कर दिया। और देखो फ्रेंड यहाँ पर मेरी किचन बिल्कुल साफ़ हो गई है। बस ये सब काम करने के बाद हम लोगों को, हम लेडीज़ों को आराम मिलता है। फ्रेंड फिर मैंने सोचा कि चलो राखी पे मैं, मुझे मायके से क्या क्या मिला वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मुझे एक साड़ी ये मिली थी, इसका कलर थोड़ा सही नहीं आ रहा है, ये थोड़ी पिंक कलर की लाइट लाइट पिंक है। और एक साड़ी है और इसके साथ ये पेटीकोट है। और फ्रेंड दूसरी साड़ी ये, मैंने तो मम्मी से मना किया था, मम्मी मत दो, एक ही साड़ी दे दो, तो बोली नहीं नहीं रखी है ले जाओ, और माँ का मन होता है तो वो दे देती हैं उनका, उन्हें तो ये लगता है अपनी बेटी को सब कुछ दे दो। तो बस उन्होंने मुझे एक साड़ी ये दी और एक साड़ी वो, दोनों ही साड़ी बहुत अच्छी है, मुझे बहुत पसंद आई। और इसके अलावा ये बिछिए भी मुझे दिए हैं, ये तीन तीन बिछिए हैं, ईंट की चांदी की हैं, उनका डिज़ाइन भी मुझे अच्छा लगा, सादा सिंपल, आजकल ऐसी ही बिछिया ज़्यादातर चल रहे हैं। उन्होंने दिए, मैंने रख लिए, चलो ठीक है अच्छा है। तो ये बिछिए हैं। तो फ्रेंड इसके साथ ही मैं अपने ब्लॉग का एंड करती हूँ। राधे राधे, बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।